दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस विडियो में दोस्तो यह विडियो हम हमारे विईवर्स की रिक्वेस्ट पर बना रहे हैं हमारी एर्फोर्स की बैकबुन SU-30'M के येक्राफ्ट है ये हमारी एर फोर्स का हैवी वेट और एर स्प्योर्टी एक क्राफ्ट है इस एक क्राफ्ट का अभी बहुत क्रिटिसिजम किया जा रहा है इस criticism में कुछ बातें logical हैं और कुछ बातें बिलकुल illogical हैं जो की सिर्फ इसकी credibility को कम करने के लिए की जाती हैं ये एक craft काफी बड़ा एक craft है जिसके करएन इसका radar signature काफी बड़ा है और इसके करएन इसका काफी criticism भी हूता है बड़े radar cross section के कारण काफी problems भी आती हैं जिसके कारण एक craft को track कर पना काफी आसान हो जाता है कुछ दिन पहले मुझे एक concept देखने को मिला था जो कि Russian Defense Forum में देखने को मिला था जिसमें F-15 Silent Eagle जैसा ही SU-30M के एक craft को modify किया गया था आज किस वीडियो में हम उस concept के बारे में जानेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या ये concept पॉसिबल है और क्या SU-30M के एक craft के radar cross section को कम किया जा सकता है तो चलिए शुरू करते हैं जिस semi stealth concept की हम बात कर रहे हैं उसमें एक craft को semi stealth बनाने के लिए कुछ design changes सजेस्ट किये गए है इसमें बताया गया है कि इसका design semi stealth होगा इसमें internal weapon base होंगे इसमें fully radar absorbent materials की coating होगी इसमें bubble canopy का इस्तिमाल किया जाएगा इसमें जो intakes होंगी वो serpentine shape वाली होंगी इसके साथ ही इसमें blended wings होंगे यह सबी चीजें मिलकर इस aircraft के RCS को कम करेंगी यह concept F-15 silent eagle से inspired लगता है जिसमें ऐसे ही modification करके उसके RCS को कम किया गया था लेकिन यह concept किसी भी angle से feasible नहीं है जो अमेरिका के बोईंग ने F-15 का silent eagle concept बनाया था वो भी take off नहीं कर पाया और उसके कोई भी aircraft ख्रीदे नहीं गये थे उसके कुछ कारण है एक तो कारण यह है कि ऐसी reports आ चुकी है कि सुपर स्कोई में कोई airframe changes नहीं किये जाएंगे दूसरा कारण यह है कि यह concept बहुत महिंगा होगा और इसके साथ ही ऐसा करने के लिए Russia से permission चाहिए होगी और रशिया इसके लिए बहुत ज़़ा चार्ज करेगा रशिया ने ऐसे सुपर स्कोई concept पहले offer किये हैं जिसमें radar cross section को reduce करना शामिल है लेकिन उनका कहना है कि इस upgrade की cost इस बात पर depend करेगी कि कौन सा package इंडिनेर फोर्स चूज करती है ऐसे ही 2013 में रशियन्स को भरमोस मिसायल को SEO 30M के एक क्राफ्ट के साथ integrate करने के लिए कहा गया था लेकिन रशियन्स ने इसके लिए 1300 क्रोड मागी थे लेकिन HAL के पास budget कम होने के कारण उन्होंने ये deal reject कर दी और बिना किसी help के इसकी उपर काम करना शुरू कर दिया नहीं है कि हम 130M के एक क्राफ्ट की RCS को कम नहीं कर सकते वह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि रशियन्स ने SEO 35 एक क्राफ्ट के साथ ऐसा किया है वह भी बिना बड़े changes किये उन्होंने केवल radar absorbent materials की coating को जुरूरत वाली places में लगा कर उसके RCS को 90% कम किया SEO 35 में किये गे changes के कारण SEO 35 एक क्राफ्ट की X radio wave band और 60 degrees के एंगल में radar cross section काफी कम हो गई है SEO 35 एक क्राफ्ट में radar absorbent materials का इस्तेमाल किया गया है इसमें पूरी body में इन materials का इस्तेमाल नहीं किया गया है बलकि कुछ ही जगाओं पर इसका इस्तेमाल किया गया है इन materials का इस्तेमाल engine inlets और engine compressor के front stages पर लगाया गया है जिससे सकोई 35 एक क्राफ्ट की frontal radar cross section काफी reduce हो गई है हमारा SEO 30 M के एक क्राफ्ट और सकोई 35 एक क्राफ्ट थोड़ी different है ये दोनों एक क्राफ्ट सकोई 27 एक क्राफ्ट के air frame पर based है फर्क सिर्फ इतना है कि सकोई 30 M के एक क्राफ्ट में कनाड़ से इस्तेमाल किये गए है और ये 135 एक क्राफ्ट है उसमें ये remove कर दिये गए है हमारे DRD ने ऐसे materials AMC fighter jet के लिए develop किये है और इन materials से रडार क्रॉस section एक्राफ्ट करना possible है बाकि ऐसा implement किया जाएगा या नहीं ये सिर्फ feasibility studies के बाद ही पता चलेगा लेकिन ये possible है इससे पहले जब सुपर स्कोई upgrade को लेकर बात होती थी तो इसमें बहुत सारी चीजे mention की जाती थी क्योंकि इसको लेकर engineer force ने कोई भी confirmation नहीं दी थी तो इसको लेकर काफी theory सामने आती थी इसके बारे में ऐसा कहा जाता था कि इस upgrade में इस एक क्राफ्ट के radar क्रॉफ सेक्शन को कम करने के लिए एर फ्रेम में चेंजस किये जाएंगे इसमें नए engine लगाए जाएंगे और बाकी avionics को भी upgrade किया जाएगा लेकिन बाद में धीरे धीरे ऐसी report सामने आने लगी जिसमें ऐसा बताया जा रहा था कि इस एक क्राफ्ट में engineer force नहीं चाहती है कि इसके airframe में चेंजस किये जाएं और नहीं इस upgrade में engineer force चाहती है कि इसमें नए engine लगाए जाए उसके काफी कारण भी दिये गए थे एक कारण ये भी था कि engineer force square 35 aircraft में इस्तिमाल किये गए AL-41F engine से संतुष्ट नहीं है और वो चाहते हैं कि square 57 aircraft में इस्तिमाल किये जाने वाले नए engine से इस aircraft में लगाए जाएं square 57 aircraft के लिए नए engine डिवेल्प किये जा रहे हैं जो कि अभी भी development में हैं इसके लावा भी ऐसी रिपोर्ट्स थी कि engineer force चाहती है कि जो SU 57 aircraft के लिए नए टेकनोलोजिस डिवेल्प की गई है उन्हीं टेकनोलोजिस का हमारे 130M के aircraft के सुपर स्खोई अपगेड में इस्तिमाल किया जाए लेकिन बाद में ऐसी रिपोर्ट्स आई थी कि इस अपगेड प्रोग्राम को भी खारिज कर दिया गया है रस्या ने ऐसी ओफर दी थी कि जो सुपर स्खोई 57 aircraft में इस्तिमाल किया जाने वाले ने सिस्टम्स हैं वो सुपर स्खोई अपगेड में इस्तिमाल किया जा सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं बताया गया था कि कितनी कीमत इन अपगेड के लिए चार्ज की जाएगी और ऐसी रिपोर्ट थी कि रस्या का ये भी कहना था कि इसके कॉस्ट इस बात पर डिपेंड करेगी कि इनडिन एर फोर्स कौन से पैकेज को चूज करती है लेकिन ये जाहर सी बात थी कि इस अपगेड के लिए वो बहुत ज़्यादा कीमत मागने वाले थे और अभी जैसी हमारी फाइनेशल कंडिशन है उसको देकर ऐसा नहीं लगता है कि हम रशियन सिस्टम्स के इस्तिमाल से हमारे एक क्राफ्ट को अपडेट करेंगे हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने ये जानकारी दी थी कि हमारे HCL और DRD ने भी ऐसे सिस्टम डिवैल्ब किये हैं जिसके इस्तिमाल से हम इंडिजनसली हमारे एक क्राफ्ट को अपडेट कर सकते हैं और हाल ही में एक ऐसी रिपोर्ट आई है जिसमें ऐसा बताया गया है कि हमारे उत्तम एएस रडार के एक बड़े वर्जिन को ही अभी स्खोई 30M के एक क्राफ्ट की अपड़ेट में इस्तिमाल किया जाएगा और हम किसी रशियन रडार का इस्तिमाल नहीं करेंगे जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि कैसे बर्मोस मिसायल की इंडिगरेशन के वक्त भी रशिया काफी बड़ी कीमत मांग रहा था और HAL ने इसकी इंटिगरेशन को काफी कम कीमत में कर दिया था और वैसे ही अगर हम इस अपग्रेट को इंडिजनसली करना चाहें तो ये अपग्रेट हमारे लिए काफी सस्ती हो सकती है और इस अपग्रेड के लिए जातर एक्विमेट हमारे पास पहले से तयार है लेकिन यहाँ पर फिर भी एक लिमिटेशन रह जाती है वो ये है कि ऐसे कंसर्ण है कि हमारे 130M के एक क्राफ्ट का जो अभी मौजूद इंजन है वो इतनी पावर जनरेट नहीं करता है कि वो अडवांस अवियोनिक्स जैसे की एक A.S.A.D.R. को स्पोर्ट कर सके क्योंकि ऐसे नए अवियोनिक्स के लिए ज़्यादा लेक्टरिसिटी चाहिए और हमारा पुराना इंजन इतनी एक्टरिसिटी जनरेट नहीं करता है ये एक बड़ी वज़े है कि शायद हमें इस एक क्राफ्ट के इंजन के लिए बाहर से किसी इंजन को सोर्स करना पड़े लेकिन यहाँ पर भी एक नई पॉसिबिल्टी सामने आ जाती है कि जैसे हम रॉल्स रोइस के साथ और साफ्रान के साथ जॉइंट वेंचर करने की बाते कर रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि जो नया इंजन हमारे एम से फाइटर जैट के लिए डिवैल्प किया जाए उसी इंजन का एक वरजन हमारे 130M के एक क्राफ्ट की अफ़ग्रड में भी इस्तिमाल किया जाए और अभी ऐसी रिपोर्ट है कि अभी इस अफ़ग्रड को बहत जल्दी नहीं किया जाएगा इसमें अभी काफी समय है तो जब तक इसे craft की upgrade की जाएगी तो तब तक हमारे पास एक indigenous engine की option available होगी जो कि हम इसे craft में इस्तिमाल कर सकेंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही गर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जुरू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद जै भरत